हेलो एवरीवन, तो एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं vishvaa. तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि माइक्रोसॉफ्ट word में पिक्चर का रिफ्लेक्शन कैसे क्रिएट करते हैं। जी हाँ, ये भी पॉसिबल है माइक्रोसॉफ्ट word में कि आपकी जो पिक्चर है उसकी एक शेड यानी कि एक परछाई जैसी नीचे आ जाएगी। ठीक है, तो कैसे क्रिएट करते हैं आइए जानते हैं। तो माइक्रोसॉफ्ट word का पेज ओपन कर लेते हैं और मैं खुद को कर देता हूँ मिनिमाइज। तो ये देखिए मैंने माइक्रोसॉफ्ट word का पेज ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर अगर हमें एक पिक्चर की रिफ्लेक्शन क्रिएट करनी है तो सबसे पहले हमें एक पिक्चर चाहिए होगी, तो हमें जाना होगा इंसर्ट पे। ये देखिए इंसर्ट का ऑप्शन यहाँ पर शो हो रहा है। ठीक है, इंसर्ट पे क्लिक कर दीजिए और क्लिक करने के बाद एक पिक्चर सेलेक्ट करने के लिए हमें पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है यानी कि पिक्चर्स। तो ये आपसे पूछा कि कौन से पिक्चर आप सेलेक्ट करना चाहते हैं। तो डेस्कटॉप पे देखिए मैंने एक पिक्चर ये देखिए सेव कर रखी है, तो इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया और नीचे देखिए इंसर्ट का ऑप्शन आपको यहाँ पे शो हो रहा है, ये रहा इंसर्ट। तो इस पर क्लिक करते ही हमारी पिक्चर जो है वो आ गई। ये मेरी एक पिक्चर है जो मैंने डेस्कटॉप पे अभी सेव की थी, वो मैंने यहाँ पर पेज पर ले आ दिया है। ठीक है, अब इसका रिफ्लेक्शन क्रिएट करना तो बहुत सिंपल है। इसको पहले मैं थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ ताकि रिफ्लेक्शन नीचे आएगा ना तो आपको क्लियर दिखेगा यहाँ से। ठीक है, मैंने ऊपर कर दिया। अब रिफ्लेक्शन क्रिएट करने के लिए आपको जाना है पिक्चर इफेक्ट पे। ठीक है, ये देखिए ऊपर एक ऑप्शन आपको दिख रहा है पिक्चर इफेक्ट, ये आएगा पिक्चर फॉर्मेट में। ये लेआउट ऑप्शन आ जा रहा है, इसको कैंसिल कर देते हैं। ये आएगा पिक्चर फॉर्मेट ऑप्शन में। अच्छा, एक चीज ध्यान रखिएगा, पिक्चर फॉर्मेट ऑप्शन तभी आपको अपीयर होगा जब आपके पास कोई यहाँ पिक्चर होगी और आप उसको सेलेक्ट करेंगे। तो जैसे ही हम इसको सेलेक्ट करेंगे ये ऑप्शन यहाँ पे विजिबल हो जाएगा। अगर मैं सिलेक्शन हटा दूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पर कोई पिक्चर फॉर्मेटिंग का ऑप्शन नहीं आ रहा है। ठीक है, तो वापस से पिक्चर सेलेक्ट करते हैं और चलते हैं पिक्चर इफेक्ट पे और यहाँ देखिए ये रहा रिफ्लेक्शन का ऑप्शन। अब यहाँ बहुत सारे ऑप्शन आपके पास हैं, चलिए इसको ले लेते हैं। ठीक है, फुल रिफ्लेक्शन का ऑप्शन है ये। जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया आप देख सकते हैं कि नीचे रिफ्लेक्शन बन करके आ गई। ठीक है, तो जो मेरी पिक्चर मैंने अभी डेस्क यहाँ पे word पर सेव की थी उसका रिफ्लेक्शन यहाँ पर देख रहे हैं आप आने लगा। ठीक है, तो इस तरह से आप पिक्चर का रिफ्लेक्शन क्रिएट कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट word में।